दोस्तों, इससे पहले कि मैं ये रिपोर्ट आप लोग के सामने रखूं कि उससे पहले मैं आप लोगों से बॉलीवुड के रोमांस के असली बादशाह यानी कि किंग खान शाहरुख खान को लेकर एक बात जरूर कहना चाहूंगा कि भैया अगर इस फिल्म को छठे दिन बॉक्स ऑफिस पर थोड़ा सा और सपोर्ट मिल जाता ना मेरे भाई, तो भैया इस फिल्म के हाथ एक और नायाब रिकॉर्ड लग जाता। यानी कि भैया ये रिकॉर्ड इस फिल्म के हाथ आते आते रह गई। तो भाई मैं किस रिकॉर्ड के बारे में बात कर रहा हूँ, चलिए मैं आपको बताता हूँ इस छोटे से रिपोर्ट के माध्यम से। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नरेंद्र और मैं आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे चैनल यानी कि ViralNewsJunction में। तो दोस्तों, आप लोगों को याद ही होगा कि जब Pathaan की एंट्री हुई थी बॉक्स ऑफिस पर, तो भैया इस फिल्म ने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर एंट्री मारते हुए 50 करोड़ से ज़्यादा का बिजनेस कर लिया था। उसके बाद भैया इस फिल्म ने दूसरे दिन के कलेक्शन के माध्यम से 100 करोड़ से ज़्यादा का बिजनेस कर लिया था। उसके बाद भैया इस फिल्म ने तीसरे दिन के कलेक्शन के माध्यम से 150 करोड़ से ज़्यादा का बिजनेस कर लिया था। उसके बाद भैया इस फिल्म ने चौथे दिन के कलेक्शन के माध्यम से 200 करोड़ से ज़्यादा का बिजनेस कर लिया था। उसके बाद भैया इस फिल्म ने पांचवें दिन के कलेक्शन के माध्यम से भैया 250 करोड़ से ज़्यादा का बिजनेस कर लिया था। और भाई पूरे इंडियन फिल्म इंडस्ट्री को इस बात की उम्मीद थी कि भाई ये फिल्म छठे दिन बॉक्स ऑफिस पर बहुत ही आसानी से 300 करोड़ का आंकड़ा पार करके दिखा देगी। और ये आंकड़ा पार करते हुए Pathaan के हाथ एक ऐसा नायाब रिकॉर्ड लग जाता जिसे तोड़ने के लिए भाई इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के बड़े-बड़े कलाकारों को Pathaan के लेवल का एफर्ट दिखाना पड़ता। लेकिन भाई केवल 3.5 करोड़ के आंकड़े की वजह से ये रिकॉर्ड Pathaan के हाथ आते आते रह गया। यानी कि भैया अभी भी Pathaan जो है वो ये रिकॉर्ड बनाकर इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की उन टॉप 10 फिल्मों की लिस्ट में एक ऐसे पोजीशन पर रहने वाले हैं जो कि भाई लंबे वक्त तक उनके नाम रहने वाला है। यानी कि भाई मैं बात कर रहा हूं 300 करोड़ के आंकड़े की। दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया कि भाई इस फिल्म को छठे दिन 25 करोड़ 50 लाख रुपए का बिजनेस मिला था, जिसकी मदद से इस फिल्म ने 6 दिनों में जो इंडियन बॉक्स ऑफिस से कलेक्शन कर लिया है वो आंकड़ा है 296 करोड़ 50 लाख रुपीस का। लेकिन भाई ये फिल्म 300 करोड़ के आंकड़े को छूने में नाकामयाब रही। यानी भैया कल तक इस फिल्म को लेकर तो यही जानकारी हम लोग के सामने आई थी कि भैया छठे दिन के कलेक्शन के माध्यम से ये फिल्म बहुत ही आसानी से 300 करोड़ से ज़्यादा का बिजनेस करेगी। यानी भैया आंकड़ा तो बताया गया था 303 करोड़ से लेकर 305 करोड़ तक का, लेकिन भाई ये फिल्म 300 करोड़ के आंकड़े को भी छूने में नाकामयाब रही। लेकिन उसके बावजूद भी इस फिल्म के हाथ एक ऐसा रिकॉर्ड लगने वाला है सातवें दिन यानी कि आज, जो कि भैया इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के लिए एक बहुत बड़ा माइलस्टोन बनने वाला है Pathaan के द्वारा बनाए जाने के बाद। तो चलिए मैं आपको बताता हूं इंडियन इन, तो चलिए मैं आपको बताता हूं इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की उन टॉप टेन फिल्मों के बारे में जिन्होंने 300 करोड़ के जादुई आंकड़े को हासिल करके भैया टॉप टेन में अपना नाम अंकित कराने में कामयाब हुई है। तो भाई इस लिस्ट में जो पहला नाम है वो नाम है भैया फिल्म सुल्तान का, यानी कि भैया सलमान खान की फिल्म जिसने इस आंकड़े को 35 दिनों में बॉक्स ऑफिस पर पूरा करके दिखाया था। उसके बाद इस लिस्ट में नौवें नंबर पर भी जो फिल्म है वो फिल्म भी सलमान खान की ही फिल्म यानी कि बजरंगी भाईजान है, जिसने इस आंकड़े को 20 दिनों में बॉक्स ऑफिस पर छू कर दिखाया था। उसके बाद इस लिस्ट में आठवें नंबर पर जो फिल्म है वो फिल्म है ऋतिक रोशन और टाइगर श्रॉफ की फिल्म वॉर, जिसने इस आंकड़े को 19 दिनों में बॉक्स ऑफिस पर छू कर दिखाया था। उसके बाद इस लिस्ट में सातवें नंबर पर जो फिल्म है वो फिल्म है भैया आमिर खान की फिल्म पीके, जिसने इस आंकड़े को 17 दिनों में बॉक्स ऑफिस पर छू कर दिखाया था। Then उसके बाद इस लिस्ट में छठे नंबर पर जो फिल्म है वो फिल्म है सलमान खान की फिल्म टाइगर जिंदा है, जिसने इस आंकड़े को 16 दिनों में छू कर दिखाया था बॉक्स ऑफिस पर। उसके बाद इस लिस्ट में पांचवें नंबर पर जो फिल्म है भाई वो फिल्म है संजू, जिसने भैया इस आंकड़े को 16 दिनों में बॉक्स ऑफिस पर छू कर दिखाया था। Then उसके बाद इस लिस्ट में चौथे नंबर पर जो फिल्म है वो फिल्म है आमिर खान की फिल्म दंगल, जिसने इस आंकड़े को 13 दिनों में बॉक्स ऑफिस पर छू कर दिखाया था। उसके बाद भैया इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर जो फिल्म है वो फिल्म है केजीएफ का चैप्टर टू, जिसने इस आंकड़े को ग्यारह दिनों में बॉक्स ऑफिस पर छुआ था। और भाई इस वक्त इस लिस्ट में टेक्निकली नंबर वन के पोजीशन पर रहना चाहिए क्यों बाहुबली को, क्योंकि भी अभी तक Pathaan ने इस आंकड़े को नहीं छुआ है। लेकिन भाई ये आंकड़ा आज टूटने वाला है, तो हम बोल देते हैं कि भैया ये अब दूसरे नंबर पर आ चुकी है। यानी भैया बाहुबली को इस आंकड़े को छूने के लिए दस दिनों का वक्त लगा था और Pathaan आज तो भैया टू हंड्रेड नहीं वन लाख थाउजेंड हंड्रेड करोड़ बड़ो जो भी होता भैया आराम से ये रिकॉर्ड आज तोड़ रही है Pathaan. और सातवें दिन इस रिकॉर्ड को तोड़कर भैया Pathaan एक ऐसा लैंडमार्क बनाकर देने वाली है इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की बड़ी आने वाली बड़ी बड़ी फिल्मों को कि भैया आओ और इस रिकॉर्ड को तोड़ कर दिखाओ। लेकिन भैया टेक्निकली इस रिकॉर्ड को छठे दिन ही टूट जाना चाहिए था कि नहीं, अपने कमेंट के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा। तो बॉलीवुड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल यानी कि ViralNewsJunction को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाइएगा।